एरिक पंदरा साल का एक लड़का था उसकी माँ की दो साल पहले ही एक कार एक्सिडेंट में डेथ हुई थी उनके गुजरने के बाद एरिक बहुत मायूस हो गया था एरिक के डैट की नाइट शिफ्ट होने की वज़ा से वो उसके साथ जादा वक्त नहीं गुजार पाते थे एरिक ने धीरे धीरे अपने दोस्तों से भी बात करना बंग कर दिया था एरिक अपनी क्लास में अकिला बैट कर बस अपनी किताब में ड्रॉइंग्स बनाता रहता था पर एक दिन एरिक के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसने उसकी जिन्दगी बदल दी उस दिन एरिक की क्लास में एक नया स्टूडेंट माइकल एडमिट हुआ था माइकल दिखने में एक बहुत ही शर्मीला सा लड़का था उसके ब्राउन बाल उसके पूरे माथे को ठके हुए थे और उसकी नीली आखें उसके बालों के बीच से चमक रही थी माइकल की इंट्रोडक्शन की बाद वो एरिक के साथ आकर बैठ गया माइकल एरिक से बात करने की कोशिश करने लगा पर एरिक किसी से बात नहीं करता था वो माइकल को इग्नोर करके अपना सर जुका कर अपनी किताब में ड्रॉइंग बनाने लगा थोड़ी देर में स्कूल खतम होने की घंटी बजी और सभी बच्चे अपने अपने घर जाने लगे एरिक भी अपनी साइकल पर स्कूल से बाहर निकला कि तब ही उसने देखा स्कूल गेट के बाहर कुछ लड़के माइकल को बुली कर रहे थे माइकल ने एरिक को देखते ही उसे मदद के लिए बुलाया पर एरिक ने उस पर थ्वान नहीं दिया और अपनी साइकल लेकर वहां से चला गया। लेकिन कुछ दूर पहुँचकर एरिक को बहुत बुरा लगने लगा। उसके दिमाग में बार बार मदद मांगता हुआ माइकल आ रहा था। वो वापिस स्कूल गया। लेकिन वहां पहुच कर उसने देखा कि वहां कोई भी नहीं था। तभी एरिक को माइकल अपनी साइकल से एक रस्ते पर जाते हुए दिखाई दिया। उसके पीछे वही लड़के लगे थे जो उसे बुली कर रहे थे। एरिक भी माइकल की मदद करने के लिए उसके पीछे चला गया। साइकल चलाते चलाते वो एक ऐसे रस्ते पर आ गया था जिसके दोनों तरफ जंगल था। एरिक को लगा कि शायद वो भटक चुका है और उसने बापस मुणने का सोचा। लेकिन वो जैसे ही मुणने लगा उसे जंगल की एक तरफ से थोड़ी हलचल सुनाई दी। एरिक में उस तरफ नजर उठा कर देखा तो रोड के साइट पर लगी जाडियां बहुत जोर जोर से हिल रही थी। एरिक हिम्मत करके उन जानियों के पास गया तो उसकी रूहु काप गई। उसने देखा कि एक बहुत ही भ्यानक दिखने वाला भेडिया एक इनसान को नोच-नोच कर खा रहा था। ये देखकर एरिक का शरीर बिल्कुल सुन पड़ गया था। उसने ध्यान से देखा कि वो शरीर जिसे वो भ्यानक भेडिया चबा रहा था। वो किसी और का नहल बलकि उसी लड़के का था जो स्कूल के बाहर माइकल को बुली कर रहा था। एरिक धीरे धीरे पीछे जाने लगा कि तभी उसका पैर नीचे पड़ी एक सूखी टेहनी पर जा लगा। जिससे एक जोर की अवाज हुई। उस अवाज को सुनते ही वो भेडिया पीछे मुड़ा और सीधा एरिक के उपड़ चपड़ गया। एरिक अपना पूरा जोर लगा कर खुद को उस भेडिये से बचाने की कोशिश कर रहा था। कि तभी उस रोड पर से एक कार भुज़ी और वो भेडिया अचानक एरिक को छोड़ कर जंगल की तरफ भाग गया। एरिक तुरंथ खड़ा हुआ और घबराई हुई हालत में वहां से अपनी साइकल लेकर भाग गया। उसने जल्दी से जाकर पुलिस को इनफॉर्म किया और पुलिस को लेकर उसी जगा पर पहुच गया। पर ना तो अब वहां पर कोई भेडिया था और ना ही किसी की बॉड़ी। पुलिस को लगा कि एरिक उनके साथ कोई मजाग कर रहा है और उन्होंने एरिक को डाट लगा कर घर भेज दिया। अगले दिन स्कूल में एरिक अपने फेवरेट टीचर मिस्टर ब्लैक से इस बारे में बात करने गया। एरिक की मौम के मरने के बाद प्रोफेसर ब्लैक ने एरिक को काफी एमोशनली सपोर्ट किया था। एरिक को यकीन था कि कोई उसकी बात को समझे ना समझे मिस्टर ब्लैक जरूर समझेंगे एरिक ने अपने साथ हुआ किस्सा उन्हें बताया और एरिक की बात सुनकर मिस्टर ब्लैक हैरान हो गए और उन्होंने अपने कमरे के दर्वाजे को बंद किया और अपनी अलमारी में से एक पुरानी से किताब निकाली एरिक को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था पर फिर मिस्टर ब्लैक ने उस किताब को खोला और कहा कि उन्हें ऐसा लगता है कि एरिक ने जो कल दिखा वो कोई मामुली भेडिया नहीं था बल्कि एक वेर वुर्फ था वेर वुल्फ यानि ऐसे mythical creatures जो वैसे तो इंसानी रूप में रहते हैं पर आपे से बाहर हो जाने पर या किसी चांदनी रात में एक भयानक भेडिये में बदल जाते हैं ये सुनते ही एरिक के दिमाग में सिर्फ एक ही बात चलने लगी वो माइकल के पीछे उस रस्ते पर गय वो माइकल को ही बुली कर रहा था ये सब सोचकर एरिक को लगने लगा कि माइकल एक वेर वुल्फ है और उसी ने कल उस पर हमला किया था उस दिन के बाद से लगभग हर दिन लोगों के लापता होने की खबर आने लगी एक दिन मिस्टर ब्लैक ने एरिक से कहा कि उन्हें उस भेडिये को मारना होगा Mr. Black ने कहा कि Eric का सामना उस भेडिये से पहले हो चुका है इसलिए वो भेडिया Eric का शिकार करने जरूर आएगा और इससे पहले वो आये Eric को उसे ही मार देना चाहिए स्कूल के बाद Eric Mr. Black के साथ उनके घर चला गया Mr. Black ने उसे पीने के लिए कॉफी दी लेकिन उस कॉफी को पीते ही Eric को चक्कर आने लगे और उसे सब धुंदला धुंदला दिखने लगा उसने देखा कि Mr. Black अपने बेडरूम की तरफ जा रहे हैं बाहर बहुत रात हो चुकी थी और चांद भी नज़र आने लगा था Eric विहोशी की हालत में ये सब देखी रहा था कि अचानक से Eric को Mr. Black के बेडरूम से एक जोर की आवाज आई Eric तुनन्त उटकर विहोशी की हालत में उनके कमरे के दरवाजे पर गया दरवाजा अंदर से लौक था Eric को कुछ समझ नहीं आ रहा था तो वो Mr. Black को जोर-जोर से आवाज देने लगा और दरवाजा नौक करने लगा पर Mr. Black ने कोई जवाब नहीं दिया Eric को अंदर से किसी भीडिये की गुहार करने की आवाज आ रही थी Eric ने की होल से जैसे ही कमरे के अंदर जाका और दात एक जानवर जैसे बड़े हो गए कुछी सेकंड्स में Mr. Black उस खुंखार भेडिये में बदल चुके थे Eric समझ गया था कि वो वेर वुल्फ माइकल नहीं बलकि Mr. Black ही थे पर इससे पहले कि वो कुछ कर पाता Mr. Black ने दर्वाजा तोड़ते हुए Eric पर हमला गया वो Eric को नोचने लगे और Eric दर्द में अपना हाथ इधर उधर मार रहा था कि तभी उसके हाथ में Mr. Black पर लाइकर आ गया Eric ने जैसे ही वो लाइटर जलाया वो भेडिया पीछे हट गया Eric ने आसपास की सारी चीजों को जलाना शुलू कर दिया आग के डर से वो भेडिया बहाँ से भाग गया जब पुलिस Mr. Black के घर पहुची तो उन्हें दिखा कि Mr. Black का घर जला पड़ा है और Eric एक कोने में भी होश पड़ा है Eric को जब होश आया तो उसने पुलिस को सब कुछ बताया लेकिन उस दिन से Mr. Black भी गुमचुदा लोगों की लिस्ट में शामिल हो गए थे पुलिस को भी अपनी इंवेस्टिगेशन में कुछ नहीं मिला उन्हें Eric की कहानी पर यकीन तो नहीं था लेकिन उस दिन के बाद से शहर का कोई भी इंसान गायब नहीं हुआ